नमस्कार, मैं हूं प्रशांत भारद्वाज और आप देख रहे हैं NewsroomPost। क्या आप ये कल्पना कर सकते हैं कि एक ऐसी cricket team जो दो बार world champion रही हो, वो world cup की league stage तक के लिए क्वालिफाई ही ना कर पाए? west indies का कुछ ऐसा ही हश्र हुआ है। एक वक्त था जब Clive Lloyd की अगुवाई वाली कैरेबियाई टीम की world cup में तूती बोला करती थी। Viv Richards, Roberts, Marshall, Garner और Holding जैसे धुरंधर खिलाड़ी इस टीम का हिस्सा हुआ करते थे। लेकिन 48 सालों में ऐसा पहली बार होने वाला है जब चैंपियंस से भरी हुई ये टीम world cup में नजर नहीं आएगी। west indies की team ICC one day world cup qualifier match में Scotland के हाथों 7 विकेट से हारने के बाद world cup के क्वालिफाइंग टूर्नामेंट से बाहर हो गई है। west indies का टॉप ऑर्डर टीम को संभालने में पूरी तरह से नाकाम रहा और 40 रन पर 4 विकेट गंवाकर मैच Scotland की झोली में डाल दिया। अब आपको बता दें कि आज जो west indies की team ICC one day world cup से बाहर हुई है, असल में इस टीम का क्रिकेट जगत में कभी बोलबाला हुआ करता था। विरोधी टीम के खिलाड़ी west indies से खौफ खाया करते थे। साल 1975 में वनडे world cup का जो पहला सीजन था, तब चैंपियन का खिताब हासिल करने वाली टीम और कोई नहीं बल्कि यही west indies थी। इसके बाद दूसरे बार भी साल उन्नीस सौ उन्यासी में west indies की टीम दोबारा चैंपियन बनकर उभरी थी। तीसरी बार साल उन्नीस सौ तिरासी में west indies की टीम ने फाइनल के लिए क्वालिफाई किया था, लेकिन इस बार इनका सामना फाइनल में पहली बार पहुंचने वाली टीम भारत से था। इस बार कपिल देव की सेना west indies पर भारी पड़ी और west indies world cup जीतने की हैट्रिक लगाने से चूक गई। west indies की टीम लगातार दो बार साल 2012 और फिर 2016 में टी ट्वेंटी world cup की विजेता रह चुकी है। ये टीम साल 2004 में चैंपियंस ट्रॉफी भी अपने नाम कर चुकी है। अपने लगातार प्रयासों के बावजूद west indies की टीम साल 2011 और 2015 में क्वार्टर फाइनल से बाहर हुई थी। फिर 2019 में इस टीम को फिर से league stage पर ही हार कर टूर्नामेंट से बाहर होना पड़ा था। अब आज एक बार फिर west indies की टीम 2023 में Scotland के हाथों 7 विकेट से हार गई, जिसकी वजह से अब west indies world cup में शामिल ही नहीं हो पाएगी। तो इस वीडियो में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। west indies के world cup 2023 के क्वालिफाइंग राउंड से बाहर हो जाने पर आपका क्या रिएक्शन है, कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार।